नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में आपका स्वागत है। तो मैं लेके आया हूँ टेस्ट सीरीज टेन। तो सबसे पहला क्वेश्चन 82। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। सबसे पहला क्वेश्चन 82, कौन सा motherboard form factor 20 pin connector का उपयोग किया जाता है? 20 पिन कनेक्टर का जो उपयोग किया जाता है वो होता है ATX। Next, system startup boot अनुक्रम को बदलने के लिए क्या संशोधित किया जाता है? जो संशोधित किया जाता है वो होता है बायोस। बायोस की full form basic input output system. Question संख्या 84, निम्न में से कौन सा आंतरिक हार्ड ड्राइव का प्रकार नहीं है? हार्ड ड्राइव का जो टाइप नहीं है वो बताना। हार्ड ड्राइव का टाइप जो होता है यूएसबी। यूएसबी की full form universal serial bus. Next 85, एक हार्ड डिस्क ट्रैक एवं ट्रैक एवं और यहाँ पे जो आंसर है सी, सेक्टर्स में विभाजित किया जाता है। क्वेश्चन 86, 86 क्वेश्चन है, कौन सा कंप्यूटर प्रोग्राम दो या अधिक ऑब्जेक्ट फाइलों को मिलाकर एक एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम बनाता है? एग्जीक्यूटेबल जो प्रोग्राम बनाता है वो है, इसका सही आंसर है सी, लिंकर। 87, किस चिप को उसके अंत वस्तु को अपडेट करने के लिए रीप्रोग्राम किया जाता है? तो प्रोग्राम को री रीप्रोग्राम करना हो तो उसके लिए सही आंसर है फ्लैश रोम। रैम की full form random access memory और रोम की full form read only memory और बायोस की basic input output system. 88, port com port के नाम से भी जाना जाता है। Port are also known as com port. जो कॉम पोर्ट जो होती है जिसका सही आंसर होगा सीरियल। राज 45, ये जो होता है लैन। 89 सी, 89 का आंसर होगा सी, कंट्रोल पैनल। विंडोज जो ऑपरेटिंग इंस्टॉल सॉफ्टवेयर की सूची में हमें कहाँ मिल सकती है? तो इसका सही आंसर है सी। 90, पेन ड्राइव कनेक्ट होती है, पेन ड्राइव कनेक्ट होती है तो पेन ड्राइव का जो आंसर होगा इसका सही आंसर पेन ड्राइव जो होती है यूएसबी, यूनिवर्सल सीरियल बस। 91, वीआई एडिटर में फाइल को सेव करने एवं उसमें बने रहने के लिए कौन सा निर्देश प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है सेमीकोलन डब्ल्यू। 92, 92 में मैचिंग का क्वेश्चन है, जैसे मेक डायरेक्टरी, पिको, सीपी और एमबी। तो इसमें सबसे पहला जो दे रखा है मेक डायरेक्टरी, तो मेक डायरेक्टरी जो होता है तो इसका सही आंसर होगा 92 का बी।
कौन सा कमांड स्टैंडर्ड आउटपुट को फाइल में वो साथ ही मॉनिटर पर भी दर्शाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो इसका सही आंसर है टी। लिनक्स में फाइल के लिए कितनी तरह की अनुमति होती है? लिनक्स में कितने तरह की अनुमति होती है वो बताएं। नाइन्टी फोर, नाइन्टी फोर का जो सही आंसर है यहाँ पे बी थ्री। नाइन्टी फाइव, निम्न में से कौन सा यूनिक्स कार्यों को नियंत्रित करने के लिए छोटा प्रोग्राम होता है? तो छोटा जो प्रोग्राम होता है वो होता है shell script. Next, M S DOS का कौन सा कमांड सिस्टम की तारीख दिखाता है? सिस्टम की जो तारीख दिखाता है सही आंसर होगा डेट। 97, डॉस में किस कमांड द्वारा एक खाली डायरेक्टरी को डिलीट किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर है आर डी। लिनक्स किस भाषा में लिखा जाता है? तो ये लिखा जाता है सी लैंग्वेज। डॉस में सामान्यतः डेट की संरचना में डाली जाती है। डेट की जो संरचना होती है वो कौन सी होती है? इसमें सही आंसर होगा पहला आएगा डेट, फिर आएगा ईयर और फिर आएगा मंथ। तो सही आंसर है ये हंड्रेड, सॉरी नाइन्टी नाइन का सही आंसर है मंथ आएगा सबसे पहले, फिर डेट। तो इसका सही आंसर है यहाँ पे सी। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कमांड किसी फाइल के लाइनों को गिनने में काम आता है? लाइन काउंट करनी हो तो इसके लिए जो काम आता है सही आंसर है इसका डब्ल्यू सी। एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस इक्वल का कार्य करता है। कंट्रोल इक्वल होता है वो सबस्क्रिप्ट का कार्य करता है, और सुपरस्क्रिप्ट के लिए control plus shift plus plus और यहाँ अंडरलाइन के लिए कंट्रोल के साथ यू. तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।